हेलो फ्रेंड्स, आज हम एसएस से संबंधित एक इंपॉर्टेंट कंटेंट को पढ़ेंगे, जैन धर्म। मैंने इसमें जैन धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को इंक्लूड किया है, जो बार बार हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, रिवाइज होते हैं तो हमें उन महत्वपूर्ण तथ्यों को स्मरण करना बेहद ही आवश्यक है। तो चलिए शुरू करते हैं जैन धर्म से संबंधित जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बात। सबसे पहले जैन धर्म की उत्पत्ति व प्रतिपादक की अगर हम बात करते हैं तो जैन शब्द की उत्पत्ति जिन धातु से हुई है। जैन शब्द जो है ये जिन धातु से बना है। जिन शब्द का अर्थ होता है विजेता। कौन सा विजेता? जिसने अपने मन को, अपनी वाणी को और अपने कार्यों को जीत लिया हो। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो इसलिए हमें पता होना चाहिए जनरली कि जैन शब्द की उत्पत्ति जिन धातु से हुई है और जिनका अर्थ विजेता, जिसने मन, वाणी और कार्यों को जीत लिया हो। <clears throat> उसके बाद हम बात करें जैन धर्म में प्रमुख चौबीस तीर्थंकर हुए हैं। जैन धर्म के जो तीर्थंकर हैं, प्रमुख चौबीस तीर्थंकर उसमें हुए हैं। पहले जो इसके तीर्थंकर हैं, उनका नाम है ऋषभदेव। ऋषभदेव को ही हम आदिनाथ के नाम से जानते हैं। <clears throat> ऋषभदेव को मानव सभ्यता का जनक कहा जाता है। चूँकि ऋषभदेव इनके जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर हैं तो इनके बारे में हमें कुछ तथ्यों का पता होना बहुत अधिक आवश्यक है। कई बार परीक्षा में ये पूछे जाते हैं। तो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव और ऋषभदेव को ही आदिनाथ बोला जाता है। ऋषभदेव को मानव सभ्यता का जनक कहा गया है। भागवत पुराण, हमारा जो धार्मिक ग्रंथ है भागवत पुराण, उसमें ऋषभदेव को नारायण का अवतार भी माना गया है। ऋषभदेव का जन्म अयोध्या में इक्ष्वाकु वंश में हुआ था। ये सब ऋषभदेव से संबंधित बातें हैं जो हमें याद होनी चाहिए कि ऋषभदेव को मानव सभ्यता का जनक कहा जाता है। भागवत पुराण में ऋषभदेव को नारायण का अवतार माना गया है। ऋषभदेव का जन्म अयोध्या में इक्ष्वाकु वंश में हुआ था। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ऋषभदेव जो हैं, इनके सौ पुत्र थे, जिनमें से दो पुत्र इनके प्रसिद्ध हुए। एक का नाम चक्रवर्ती सम्राट भरत रहा और दूसरा महान तपस्वी बाहुबली। याद करने वाली बात है कि ऋषभदेव के दो पुत्र चक्रवर्ती सम्राट भरत के नाम से प्रसिद्ध हुए और एक महान तपस्वी बाहुबली। नेक्स्ट है कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में बाहुबली। ये जो ऋषभदेव के पुत्र हैं बाहुबली तपस्वी, इनकी कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में बाहुबली बाहुबली को ही गौतमेश्वर के नाम से भी जाना जाता है कि एक प्रसिद्ध मूर्ति है। <clears throat> जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ रहे। प्रथम तीर्थंकर की हमने बात कर ली, प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव आदिनाथ रहे। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ रहे। पार्श्वनाथ भी एक अहम भूमिका रखते हैं, उनके बारे में भी हमें कुछ तथ्यों का पता होना आवश्यक है। पार्श्वनाथ को जैन धर्म का ऐतिहासिक संस्थापक माना जाता है। जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक तो हमें पता है महावीर स्वामी है, लेकिन अगर कई बार पूछ लिया जाए कि ऐतिहासिक संस्थापक कौन है तो वो पार्श्वनाथ है। पार्श्वनाथ का जन्म काशी में इक्ष्वाकु वंश में हुआ था।
पार्श्वनाथ को बौद्ध जो धर्म है, बौद्ध साहित्य में निगठनाथ या निग्रंथनाथ के नाम से भी जाना जाता है। अच्छा एक इंपॉर्टेंट बात कि पार्श्वनाथ ने चार महाव्रत बताए हैं, सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह। पार्श्वनाथ के द्वारा ये चार महाव्रत बताए गए हैं, सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह। देखो महाव्रत पाँच होते हैं, लेकिन पार्श्वनाथ ने चार बताए थे, उसके बाद पांचवा ब्रह्मचर्य जो है वो महावीर स्वामी द्वारा जोड़ा गया था। तो ये याद रखने की बात है कि पार्श्वनाथ जो हैं ये जैन धर्म के ऐतिहासिक संस्थापक हैं। इनका जन्म काशी में इक्ष्वाकु वंश में हुआ था। बौद्ध साहित्य में इनको निग्रंथनाथ माना जाता है और पार्श्वनाथ ने चार महाव्रत बताए, सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह। नेक्स्ट देखिए फिर, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो <clears throat> next के बारे में अगर मैं आपको बताऊं नेक्स्ट तो देखिए आप जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक महावीर स्वामी रहे। अभी मैंने आपको बताया था कि जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन है? महावीर स्वामी। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर हुए। ये जनरल क्वेश्चन है। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव आदिनाथ। दोनों के बारे में ही पूछा जाता है। और चौबीसवें तीर्थंकर कौन रहे? महावीर स्वामी। अब हम महावीर स्वामी के जन्म और उत्पत्ति के बारे में याद करते हैं। महावीर स्वामी का जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व वैशाली के कुंड ग्राम में हुआ था। याद रखने की बात है कि महावीर स्वामी जो हैं इनका जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व वैशाली के कुंड ग्राम में हुआ था। महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ हम सभी जानते हैं, लेकिन अब नॉर्मल ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता कि इनके पिता का नाम क्या है, ये पूछा जाता है कि महावीर स्वामी के पिता किस कुल से संबंधित थे, तो हमें ये पता होना चाहिए। तो महावीर स्वामी के पिता सिद्धार्थ जातक कुल या फिर मैं बोलूँ ज्ञात्रक कुल, कई जगह ज्ञात्रक कुल भी लिख, लिखा हुआ होता है। तो महावीर स्वामी के पिता सिद्धार्थ ज्ञात्रक कुल के प्रधान थे। महावीर स्वामी की माता जो है त्रिशला, वो लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी। ये चेटक लिखा हुआ है यहाँ पे, चेटक है। महावीर स्वामी की पत्नी का नाम यशोदा था। ठीक है, तो महावीर स्वामी की जनरल जानकारी कि महावीर स्वामी का जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व वैशाली के कुंडग्राम में हुआ। महावीर स्वामी के पिता सिद्धार्थ जो जातक कुल के प्रधान थे। महावीर स्वामी की माता त्रिशला लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी। महावीर स्वामी की पत्नी का नाम यशोदा था। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, महावीर स्वामी की पुत्री, महावीर स्वामी की एक पुत्री थी जिनका नाम प्रियदर्शना या फिर मैं कहूँ अनोजा, अनोजा नाम से भी वो प्रसिद्ध थी। तो महावीर स्वामी की पुत्री प्रियदर्शना अनोजा थी। महावीर स्वामी की जो दामाद थे जिसे जामाता बोला जाता है, उनका नाम था जामाली, और ये जामाली ही महावीर स्वामी के प्रथम शिष्य रहे थे। महावीर स्वामी ने गृह त्याग किया तीस वर्ष की आयु में। तीस वर्ष की आयु में अपने बड़े भाई नंदीवर्धन की आज्ञा से इन्होंने गृह त्याग कर दिया था। क्यों कर दिया था? ज्ञान प्राप्ति में। <clears throat> फिर बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद, यानी कि तीस वर्ष में गृह त्याग किया, बारह वर्ष कठोर तपस्या की, तो कुल मिला के हो गया बयालीस वर्ष। तो बयालीस वर्ष की आयु में जम्बी ग्राम नामक स्थान पर ऋजुपालिका नदी, जम्बी ग्राम नामक स्थान, ऋजुपालिका नदी और साल वृक्ष के नीचे इन्हें कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, है ना। ये ध्यान रखने की बात है। इनमें से कोई सा भी चीज़ उठा के पूछी जा सकती है, स्थान का नाम, नदी का नाम, पेड़ का नाम, है ना। तो हमें सब पता होना चाहिए कि बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद बयालीस वर्ष की आयु में जम्बीग्राम, ऋजुपालिका नदी, साल वृक्ष के नीचे कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अब देखिए, ज्ञान प्राप्ति के कारण इन्हें कैवलिन कहा गया, महान वीर होने के कारण इन्हें अरहत कहा गया, इंद्रियों को जीतने के कारण इन्हें जिन कहा गया, बंधनों से मुक्त होने के कारण महावीर स्वामी को निर्ग्रंथ कहा गया। ये चीज़ें भी याद रखने की हैं कि ज्ञान प्राप्त हुआ तो कैवलिन कहलाए, महान वीर होने के कारण अरहत कहलाए, इंद्रियों को जीतने के कारण जिन कहलाए, बंधनों से मुक्त होने के कारण महावीर स्वामी निर्ग्रंथ कहलाए। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं कि महावीर स्वामी को जो निर्वाण, यानी कि महावीर स्वामी की मृत्यु की अगर हम बात करें तो महावीर स्वामी को निर्वाण पाँच सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्व पावापुरी में बहत्तर वर्ष की आयु में राजा सुस्तपाल के यहाँ प्राप्त हुआ था। तीनों ही बातें इंपॉर्टेंट। महावीर स्वामी का निर्वाण हुआ पाँच सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्व, कहाँ हुआ? पावापुरी में। कितने वर्ष की आयु में? बहत्तर वर्ष की आयु में। किस राजा के यहाँ? राजा सुस्तपाल के यहाँ, है ना। उसके बाद नेक्स्ट है, महावीर स्वामी के उपदेश प्राकृत अर्धमागधी भाषा में लिखे गए हैं। बहुत बार पूछा जाता है कि महावीर स्वामी के उपदेशों की भाषा कौन सी रही, तो प्राकृत या अर्धमागधी भाषा। प्रथम जैन भिक्षुणी नरेश दधिवाहन की पुत्री चंपा बनी। जनरल फैक्ट है, याद रखने लायक कि प्रथम जैन भिक्षुणी बनी थी नरेश दधिवाहन जो थे राजा, उनकी पुत्री चंपा। अच्छा, महावीर स्वामी के ग्यारह प्रमुख शिष्य रहे और इन ग्यारह प्रमुख शिष्यों को गणधर के नाम से जाना गया, गण कहलाए ये ग्यारह प्रमुख शिष्य। इन्हीं ग्यारह प्रमुख शिष्यों में से एक अंतिम शिष्य सुधर्मा, जिसे सुधर्मन भी कहा जाता है, वो महावीर स्वामी का अंतिम शिष्य था, जो इनकी मृत्यु के बाद जैन संघ का प्रमुख बना था। तो यहाँ हमने बात की कि महावीर स्वामी की मृत्यु या महावीर स्वामी को निर्वाण पाँच सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्व पावापुरी में बहत्तर वर्ष की आयु में राजा सुस्तपाल के यहाँ प्राप्त हुआ। महावीर स्वामी के उपदेशों की भाषा प्राकृत या अर्धमागधी है। प्रथम जैन भिक्षुणी नरेश दधिवान की पुत्री चंपा बनी। महावीर स्वामी के प्रमुख ग्यारह शिष्य रहे, जिन्हें गण कहा गया। इनमें से अंतिम ग्यारहवां शिष्य सुधर्मा, जिसे सुधर्मन भी कहा जाता है, वो जैन धर्म का महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद प्रमुख बना जैन धर्म का। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, महावीर स्वामी ने प्रथम उपदेश राजगृह में दिया। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, कई बार पूछी जाती है कि महावीर स्वामी ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया, तो महावीर स्वामी ने अपना प्रथम उपदेश राजगृह में दिया। जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत, अब ये भी ध्यान रखने लायक बात है कि जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत कौन से, तो एक तो है स्यादवाद और दूसरा है अनेकांतवाद। जैन धर्म के पंच महाव्रत मैंने बताया था, पार्श्वनाथ ने चार बताए और महावीर स्वामी ने फिर उनको पांच बताया। तो जैन धर्म के पंच महाव्रत सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। जैन धर्म के त्रिरत्न, त्रिरत्न में हम सभी जानते हैं सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक चरित्र। ठीक है, जैन धर्म ईश्वर में विश्वास नहीं करता, यानी कि एक तरह से नास्तिक धर्म है, लेकिन ये कर्म और पुनर्जन्म में विश्वास करता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखने लायक। जैन धर्म में बंधन और मोक्ष के, यानी कि मोक्ष प्राप्ति के सात तत्व माने गए हैं: जीव, पुद्गल, बंधन, आश्रव, संवर, निर्जरा और मोक्ष।
ये सात तत्व माने गए हैं। कई बार इनमें से देख के पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सा जैन धर्म में बंधन और मोक्ष का तत्व नहीं है तो ये भी हमें पता होना चाहिए। तो ये सात तत्व हैं, जीव, पुद्गल, बंधन, आश्रव, संवर, निर्जरा और मोक्ष। तो यहाँ हमने पढ़ा कि महावीर स्वामी ने अपना पहला उपदेश राजगृह में दिया। महावीर जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत स्यादवाद व अनेकांतवाद है। जैन धर्म में पांच महाव्रत सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। जैन धर्म के त्रिरत्न सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक चरित्र हैं। जैन धर्म ईश्वर में विश्वास नहीं करता, लेकिन कर्म और पुनर्जन्म में विश्वास करता है। जैन धर्म में बंधन और मोक्ष के सात तत्व माने गए हैं, जीव, पुद्गल, बंधन, आश्रव, संवर, निर्जरा और मोक्ष। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है जैन धर्म के दो प्रमुख संप्रदाय। सभी जानते हैं जैन धर्म के दो प्रमुख संप्रदाय श्वेतांबर और दिगंबर हैं। श्वेतांबर जो है, श्वेतांबर संप्रदाय श्वेतंबर यानी कि श्वेत वस्त्र धारण करते हैं और इनके प्रधान रहे स्थूल बाहु, ठीक है। उसके बाद दिगंबर, दिगंबर मतलब जो वस्त्र धारण नहीं करते, नग्न रहते हैं और उनके प्रधान माने गए हैं भद्रबाहु को। जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है कल्पसूत्र। कल्पसूत्र लिखा गया है भद्रबाहु द्वारा। अच्छा, जैन धर्म में प्रमुख दो संगीतियाँ हुई, ये भी याद रखने बा, इम्पोर्टेंट बात है। जैन धर्म की प्रमुख दो संगीतियाँ हुई। पहली संगीति 322 से दो सौ अट्ठानवे ईस्वी पूर्व चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में और पाटलिपुत्र में हुई थी, जिसमें जैन धर्म दो संप्रदायों में विभक्त हो गया था। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, याद रखनी है कि जैन धर्म की प्रथम संगीति 322 से दो सौ अट्ठानवे ईस्वी पूर्व चंद्रगुप्त मौर्य उस समय प्रधान थे, उनका शासन था, पाटलिपुत्र में हुई और इसी प्रथम संगीति में जैन धर्म दो संप्रदायों में श्वेतांबर और दिगंबर में विभाजित हो गया था। जैन धर्म की दूसरी संगीति 512 से 513 ईस्वी और किसके शासनकाल में? देवर्षि क्षमा श्रवण के शासनकाल में और कहाँ हुई थी? वल्लभी गुजरात में हुई थी, ठीक है। तो यहाँ हमने देखा कि जैन धर्म के प्रमुख दो संप्रदाय श्वेतांबर और दिगंबर। श्वेतांबर जो श्वेत वस्त्र धारण करते हैं और जिनके प्रधान स्थूल बाहु रहे, दिगंबर जो वस्त्र धारण नहीं करते, नग्न रहते हैं और उनके प्रधान भद्रबाहु रहे। जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ कल्पसूत्र जो किसके द्वारा लिखा गया? भद्रबाहु द्वारा। उसके बाद जैन धर्म की दो संगीतियाँ, पहली संगीति 322 से दो सौ अठानवे ईस्वी पूर्व, उस समय शासन किसका था? चंद्रगुप्त मौर्य का। कहाँ हुई? पाटलिपुत्र में। और इसी प्रथम संगीति में जैन धर्म दो संप्रदायों में विभक्त हो गया था। सेकंड, दूसरी जो संगीति हुई 512 से 513 ईस्वी, देवर्षि क्षमा श्रवण के शासनकाल में, और कहाँ पे हुई? वल्लभी गुजरात में। तो हमने सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एक एक करके यहाँ पे मैंने इसमें शामिल किए हैं जैन धर्म से जुड़े हुए कि जैन धर्म जो है, जैन धर्म की उत्पत्ति जिन धातु से हुई, जिन धातु का अर्थ है विजेता, विजेता मतलब जिसने मन, वाणी और कार्यों को जीत लिया हो। जैन धर्म में प्रमुख चौबीस तीर्थंकर हुए। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभनाथ थे। ऋषभनाथ को मानव सभ्यता का जनक कहा जाता है। ऋषभनाथ को बौद्ध ग्रंथ में नारायण का अवतार माना गया है। ऋषभनाथ जो है, ऋषभदेव जो है, उनका अयोध्या में इक्ष्वाकु वंश में जन्म हुआ। ऋषभदेव के सौ पुत्र थे। सौ पुत्रों की अगर हम बात करें तो उनमें दो प्रसिद्ध हुए और दो, एक तपस्वी चक्रवर्ती सम्राट भरत और दूसरा महान तपस्वी बाहुबली। और कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में बाहुबली की एक प्रसिद्ध मूर्ति भी है। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ रहे। पार्श्वनाथ को जैन धर्म का ऐतिहासिक संस्थापक माना जाता है। पार्श्वनाथ का जन्म काशी में इक्ष्वाकु वंश में हुआ था। पार्श्वनाथ को बौद्ध साहित्य में निगटनाथ माना जाता है। पार्श्वनाथ ने चार महाव्रत बताए, सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह। जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक महावीर स्वामी रहे। महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर रहे। <clears throat> Mahavir Swami का जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व वैशाली के कुंडग्राम में हुआ। महावीर स्वामी के पिता सिद्धार्थ जातक कुल के प्रधान थे। माता त्रिशला लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी। पत्नी का नाम यशोदा था। पुत्री का नाम प्रियदर्शना अनुजा था और दामाद का नाम जामाली, जो इनका प्रमुख शिष्य रहा। तीस वर्ष की आयु में इन्होंने घर त्यागा अपने बड़े भाई नंदीवर्धन की आज्ञा से। बारह वर्ष कठोर तपस्या की और बयालीस वर्ष में इन्हें जम्बी ग्राम ऋजुपालिका नदी शाल वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई। ज्ञान प्राप्त करने के कारण इन्हें कैवलिन, महान वीर होने के कारण इन्हें अर्हत, इंद्रियों जीतने के कारण जिन, बंधनों से मुक्त होने के कारण इनको निर्ग्रंथ कहा गया। इनका निर्माण पाँच सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्व पावापुरी में बहत्तर वर्ष की आयु में राजा सुस्तपाल के यहाँ। इनके उपदेश प्राकृत अर्धमागधी भाषा में है। इन प्रथम जैन भिक्षुणी नरेश दधिवाहन की पुत्री चंपा बनी। महावीर स्वामी के ग्यारह प्रमुख शिष्य रहे जो गण कहलाए और सुधर्मा इनका अंतिम शिष्य था जो जैन की मृत्यु के बाद जैन संघ का प्रमुख बना था। उसके बाद इनका प्रथम उपदेश इन्होंने राजगृह में दिया था। इनके प्रमुख सिद्धांत स्यादवाद व अनेकांतवाद हैं। इनके पंच इनके द्वारा पंच महाव्रत बताए गए सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। जैन धर्म के तीन रत्न प्रमुख हैं, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक चरित्र। जैन धर्म ईश्वर में विश्वास नहीं करता, कर्म और पुनर्जन्म में विश्वास करता है। जैन धर्म में बंधन और मोक्ष के सात तत्व बनाए गए हैं, जीव, पुद्गल, बंधन, आश्रव, संवर, निर्जरा और मोक्ष। और जैन धर्म के प्रमुख दो संप्रदाय श्वेतांबर और दिगंबर। श्वेतांबर श्वेत वस्त्र धारण करते हैं, इनका प्रधान स्थूल बाहु रहा। दिगंबर नग्न रहते हैं या वस्त्र धारण नहीं करते, इनके प्रधान भद्रबाहु रहे। जैन धर्म का प्रसिद्ध ग्रंथ कल्पसूत्र भद्रबाहु द्वारा लिखा गया। जैन धर्म की दो संगीतियाँ, पहली संगीति तीन सौ बाईस से दो सौ अठानवे ईस्वी पूर्व चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में पाटलिपुत्र में हुई, जिसमें जैन धर्म दो भागों में विभक्त हुआ। दूसरी 512 से 513 ईस्वी पूर्व देवर्षि क्षमा श्रवण के शासनकाल में वल्लभी गुजरात में हुई। तो आज हमने जैन धर्म से जुड़े हुए बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्यों को यहाँ पे अध्ययन किया है उनका। और ये लगभग लगभग सभी तथ्य इंपॉर्टेंट है, चाहे संप्रदाय की बात हो, चाहे ग्रंथ की बात हो, चाहे महावीर स्वामी के जन्म, उनके माता पिता से संबंधित बात हो, चाहे जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांतों की बात हो, इन सबको मैंने इसमें इंक्लूड किया है। ये सभी किसी भी एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण तथ्य हैं। आप सभी इनको पढ़िए, इनका रिवाइज़ कीजिए, इनका नोट्स बनाइए। कुछ समझ में नहीं आए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद।